नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त माराश्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्ट नूमबर 3, HCF and LCM नेक्स्ट पॉइंट है, HCF and LCM of Co-Prime Numbers तो यह पॉइंट शुरू करने से पहले आप सभी का उन्रद है, चैनल को लाइक करें, शेर करें और सबस्राइब करें, और बेल आउकान प्रेस करें, जिससे के आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिल चाहें अब देखिए, Co-Prime Numbers क्या होते हैं, तो Co-Prime Numbers के हमने एक definition ली थी, जिसमें हमने दिखा था कि दो ऐसे नमबर, जिनका common divisor, दोनों का भी divisor सिर्फ, वन ही होगा, तो उन्हें हम कहते हैं Co-Prime Numbers, एक हम यहां पर example ले लेते हैं, 15 और 8, अब देखें, इनका अगर हमें ECF find करना है, और LCM में find करना है, तो कैसे find करना है, देखिए, अब 15 और 8, ऐसा कौन सा नमबर है, जिससे इन दोनों का डिवाइड होगा, अब हमने Co-Prime की definition ही ले लिया है कि इनमें common divisor कोई होगा है नहीं, 1 के अलवा, तो इनका common divisor होगा 1 ही, तो highest common factor इनका 1 ही आता है, अब देखिए, 15 और 8 के common factor और divisor, इनमें कोई common है, क्या देखिए, 15 कहते हैं, 1 divisor से भी हम 8, अब इनमें और इनमें common क्या है, देखिए, सिर्फ 1, तो इन दोनों का HCF होगा 1, तो अगर Co-Prime नमबर हमें दिये गए हैं, और उनका हमें HCF पूछा गया है, तो directly लिखना है 1, अगर उनका LCM find करना है, तो इन दोनों में common factor कोई है ही नहीं, तो 14 और 8 को दोनों को डिया करो हमें LCM मिल जाएगा, 15, 8, 120, क्योंकि जब 15 के टेबल में हम count करेंगे, 15, 8 जब आएगा तभी हमें ऐसा नमबर मिलेगा, जिससे 15 से और जिसको 15 से और 8 से दोनों से डिवाइड होगा, तो यह होगा 120, इन दोनों का multiplication, तो हमें एक rule द्यान में रखना है अभी, highest, HCF, highest common factor और LCM, अगर को प्राइम नमबर का हमें find करना है, तो HCF होगा 1, और LCM होगा इन दोनों का multiplication, और एक example हम यहां पे लेंगे, HCF and LCM of 7 and 5, अब 7 भी प्राइम है और 5 भी प्राइम है, तो दो नमबर अगर हमने प्राइम ले लिए हैं, तो वो को प्राइम होते ही हैं, अब 7 औ और LCM find करने के लिए, इन दोनों का हमें multiplication करना है, 7 into 5, 35, अब जो rule था देखे, HCF into LCM, HCF 35 into 1, यहां पे होगा 35, और product of the numbers, तो product of numbers, जो है, वो ही 35 है, तो 35 product है, देखे, 7 into 5, 35, तो product of the numbers is equal to HCF and LCM, यह हर pair के लिए, जो rule है, वो, मतलब true ही साबित होता है, practice at 14 में question है, देखे, find the smallest number, which when divided by 8, 9, 10, 15, or 20, gives a remainder of 5 every time, तो question का मतलब क्या देखे है, कि 8, 9, 10, 15, or 20, इन सभी number से, किसी एक number को हम अगर divide करेंगे, तो हमें every time, हर number से divide करने के बाद, remainder 5 ही मिलना चाहिए, और वो number smallest number होना चाहिए, तो smallest number, जिस number को इन सभी number से divide होगा, ऐसा number होता है LCM, अब जब divide होगा, तब हमें remainder 0 मिलेगा, मतलब इन सभी number से LCM को हम divide करेंगे, तो remainder 0 मिलेगा, तो अब क्या करना है, कि पहले वो number point करना है, जो smallest है, और इन सभी से divide होता है, मतलब remainder 0 मिलता है, तो उसमें हमें क्या करना है, कि plus 5 करना है, तो उसमें अगर plus 5 हम करेंगे, तो 8 से divide करो remainder 5 9 से करो remainder 5 सभी नमबर से divide करेंगे तो remainder 5 ही मिलेगा अब यह point समझने के लिए देखे हम एक example दूसरा लेंगे suppose 25 और 20 हमने लिया था तो इन दोनों का highest common factor आता है sorry LC हम आता है 100 100 इस नमबर को दोनों नमबर से हम अगर divide करेंगे तो हमें remainder 0 मिलेगा 25 से हम divide करेंगे 25 for 100 100 माइनस करने के बाद यहाँ पर remainder 0 20 से divide करेंगे 25 for 100 100 minus 100 remainder 0 मिलेगा तब अब देखिए 25 और 20 तक हम कोई भी remainder दोनों में भी हम ला सकते हैं कैसे देखिए 100 में suppose हम प्लस करेंगे suppose 5 तो यहाँ 105 होगा अब 25 से divide करेंगे 100 remainder 5 आएगा 20 से divide करेंगे 25 100 remainder 5 आएगा अब 100 से लेकर 119 तक हम कोई भी number यहाँ पर प्लस करेंगे तो दोनों का भी remainder मतलब दोनों नमबर से हम जब divide करेंगे तब remainder same आएगा तो यही जो मतलब concept है वो हमें यहाँ पर apply करना है कि जैसे इन सभी का हमें LCM find करना है तो LCM हम find करेंगे vertical arrangement से सभी का एक साथ लेकर तो हमें लेना है 8, 9, 10, 15 और 20 पहले हमें देखना है कि 4 नमबर को कौन से या कितने नमबर से हैं 5, 5 को कौन से नमबर से divide होता है 5 नमबर को सभी को तो देखिए दोस्तों 2 से देखिए 2 से सभी को divide होता है क्या नहीं होता 9 को नहीं होता 2 से 15 को नहीं होगा अब 3 से देखिए सभी को divide नहीं होगा 3 से भी नहीं होगा 3 के table में 8 तो आता नहीं है 1 की 1 है एक और है तो अब हमें 5 number नहीं देखना चार number देखना है कि 4UMBER को कुछ से number से divide होगा यहाँ पे 8 है 10 है 8, 10, 20 यह 3 number जो हैं वह even numbers है और यहां के 2 number जो हैं वह odd है अब 이번 number को 2 से divide होगा odd को 3 से divide होगा या कोई और number से हो सकता है अब 4UMBER को भी किसी से divide होगा टू थी छार नंबर लेली है हमने तो एक ओड आणहीं आना इसमें या ओड के साथ वान आना है ज़े जब फिर14 तो अब प्र Word करिये है 2-4 जा-8 9 specifically लिखना है 2-5PC-1 15 есте 20 अब फिर तीनों नंबर defer件 होता है कि चैकरने औरwr यह यहांपे है नहीं है यहाँ पे 10 यह दोनों even numbers हैं अब 5, 15 को 5, 15 और 10 इन तीनों numbers को 5 से divide होगा तो 5 से divide करिए 4, 9, 5, 1, 5, 5, 3, 0, 15, 5, 2, 0, 10 अब देखें तीन numbers हैं क्या कोई divide होने वाले नहीं है 3, 9, 2, 4 तो दोनों-दोनों को divide होगा अब दो-दो कोई से numbers हैं देखें 4 और 2 को 2 से divide करिए 2, 2, 4, 9 को as it is लिखो 1 को लिखो, 3 को लिखो 2, 1, 2 अब 9 और 3 को 3 से divide होगा तो 2 को as it is लिखें 3, 3, 9, 3, 1, as it is लिखना है 3, 1, 3, यहाँ पे 1 अब 2 और 3 को किसी भी number से divide नहीं होता है तो हमें directly अब यहाँ पे LCM लेना है तो इन सभी का और यहाँ पे जो रिमेनी गए इन सभी का multiplication 2, 5, 2, 3 तो 2 इन्टो 5 इन्टो 2 इन्टो 3 2 इन्टो 3 अब इनका multiplication करना है 2, 5 और 10 10 तो और 20 यहाँ तक लिखें 20 3 इन्टो 3, 9 9 इन्टो 2, 18 18 इन्टो 20 360 तो 360 इनका LCM आयगा तो इन सभी का LCM लिस्ट common multiple 360 है इसका मतलब इन सभी नंबर से हम अगर डियाइड करेंगे इसको तो हमें remainder 0 मिलेगा तो ऐसा नंबर जो नंबर जिस नंबर को हमने इन सभी से डियाइड करने के बाद remainder 5 आना चाहिए तो हमें answer करके ऐसे लिखना है 360 प्लस 5 इकल तो 365 या फिर complete sentence में हम ऐसे लिख सकते हैं कि दिन नंबर 365 is such that which when divided by 8, 9, 10, 15 and 20 gives a remainder 5 every time next question है इसी exercise में practice set 14 में 6 question number HCF and LCM of two numbers are 432 and 72 respectively respectively किल का मतलब first number का और ये second number का HCF 432 LCM 72 if one of the numbers is 216 what is the other तो HCF, LCM और एक number तो हमें दूसरा find करना है तो हमें यहाँ पे वो ही property लिखने हैं जो हमने लिखी थी HCF into LCM is equal to product of numbers अब दोनों numbers का हमें product लेना है तो इनमें से let one number भी X हम consider कर सकते हैं दूसरा यहाँ पे दिया गया है या तो यह पहला और यह दूसरा number तो HCF और LCM इनका multiplication 432 into 72 is equal to product of numbers एक number 216 दूसरा हमें नहीं पता ओ लेना है X तो इसे हमें solve करके X के value find करने है तो 216 से left hand side को हमें divide करना पड़ेगा 216 अब देखे 6 plus 1 plus 2 9 आता है और यह 7 plus 2 9 तो इन दो numbers को 9 से divide होगा 9 इट जा 72, 9 3 जा 27 जादा होगा तो 9 2 जा 18, 3 remainder 9 4 जा 36, 8 से 24, 8 3 जा 24 3 से divide करे 4 32 को 3 जा 3 4 माइनस 3, 1 13 3 4 जा 12 remainder 1, 3 4 जा 12 तो answer आएगा 144 जो होगा तो वो दूसरा number होगा तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों next और दो questions हैं जो इस chapter में थोड़े अलग हैं वो मैं आगे की वीडियो में मतलब एक short वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम वो दो questions जो हैं निकलेंगे तो ठीक है thank you दोस्तों